Welcome to my YouTube channel beauty design में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके फेस पे दाग धब्बे छाइयाँ हैं तो आप बड़े ही आसानी से जो हम आपको घरेलू टिप्स बताने जा रहे हैं, यदि आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो मात्र एक ही हफ्ते में आप देखेंगे कि आपके फेस पे ग्लो आएगा, आपके फेस चमकदार होगी, दाग धब्बे छाइयाँ भी दूर होंगी, आपकी स्किन को गोरा करने में भी सहायता करता है। इसे किसी भी उम्र के लोग लगा सकते हैं, लेडीज और जेंट्स दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे लेना है आलू। चेहरे के सभी तरह की समस्या के लिए चेहरे पर आलू का रस लगाने के फ़ायदे, आलू का जूस लगाने से चेहरे पर क्या होता है, आलू के रस में क्या मिलाकर आप अपने चेहरे पे लगाएं कि दाग धब्बे छाइयाँ दूर हो जाएं और आपकी स्किन ग्लो करे और आपकी स्किन ये बहुत ही चमकदार और खूबसूरत मुलायम बने। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको आलू का इस्तेमाल करना है, उसमें नींबू मिला के बनाने की विधि देख लेते हैं। चेहरे पर आलू का रस लगाने के लिए आपको लेना होगा दो चम्मच आलू का रस। आलू को कद्दूकस करके या मिक्सी में पीसकर आप उसे किसी भी सहायता से छन्नी से छान कर आप इसके रस को अलग कर दीजिएगा। उसके बाद आपको इसमें मिलाना है आधा चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच कच्चा दूध। उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे आप अपने पूरे फेस पे अप्लाई करें, मसाज करें। दो से तीन मिनट तक आप मसाज करें, पंद्रह मिनट तक आप इसे अपने फेस पे लगे रहने दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आप नॉर्मल पानी से अपने फेस को साफ कर लीजिएगा। इससे आपके फेस के बहुत सी समस्याएं दूर होंगी, आपका फेस ग्लो करेगा, जो भी दाग धब्बे छाई हैं बड़े ही आसानी से निकल जाएंगे। फ्रेंड्स, दूसरा टिप्स है, यदि आपके फेस पे बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ हो गई हैं तो आपको क्या करना चाहिए। बढ़ती उम्र के साथ चेहरे पर झुर्रियाँ आना आम समस्या है, हर किसी को इसका सामना करना पड़ता है। पर क्या आपको पता है कि आप अपने चेहरे पर होने वाले झुर्रियों को हटा सकते हैं और वह भी बहुत ही आसानी से? जी हाँ, अगर आप अपने चेहरे से झुर्रियाँ को हटाना चाहते हैं तो आप आलू के रस का इस्तेमाल करें। पर आपको इस्तेमाल किस तरह से करना है तो बनाने की विधि हम समझ लेते हैं। यहाँ पे आपको लेना है फ्रेंड्स, इसके लिए आपको लेना है दो चम्मच आलू का रस, उसमें मिलाना है आपको आधा चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच शहद। इन तीनों चीज़ों को आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे अपने चेहरे पे, गर्दन पे अच्छी तरीके से आप लगाएं। बीस मिनट तक आप इस मिश्रण को अपने फेस पे, गर्दन पे रहने दीजिएगा। उसके बाद आप गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लें, इससे दाग धब्बे झुर्रियाँ दूर हो जाएंगी। आगे का टिप्स हम देखते हैं। इसके लिए आपको लेना होगा, यदि आपके फेस पे मुहासे हैं, पिंपल्स की दिक्कतें हैं, तो इसके लिए आपको लेना होगा दो चम्मच आलू का रस, उसमें आपको एक चम्मच हल्दी मिलाना है, एक चम्मच एलोवेरा जेल मिलाना है। इन तीनों को आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अपने हाथों से आप अपने पूरे फेस पे अप्लाई करें, हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है। मसाज करने के बाद आप इसे अपने फेस पे पंद्रह से बीस मिनट तक, बीस से पच्चीस मिनट तक आप इसे छोड़ दें। उसके बाद आप अपने फेस को धो लीजिएगा, इससे आपको मुहासे से छुटकारा मिल जाएगा।
अगर आप अपने चेहरे पर ग्लो लाना चाहते हैं, चेहरे पर चमक लाना चाहते हैं, आपकी स्किन हमेशा चमकती रहे, दिखाई दे, तो इसके लिए आप आलू के रस का प्रयोग करें, क्योंकि आलू में ऐसे सारे पोषक तत्व तो पाए जाते हैं जो स्किन को ग्लोइंग बनाते हैं, चमकदार बनाते हैं। तो आप इसे अपने हाथों पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गर्दन पर, पैरों पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आप हमारे चैनल से जुड़े ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हो सबसे पहले हम आपके पास पहुँचा सके। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.